हेलो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा दुबई का वीज़ा कैसे चेक होता है। तो अगर आप भी दुबई के लिए न्यू वीज़ा के लिए अप्लाई किए हैं तो आप चेक कर सकते हैं कि आपका वीज़ा इशू हुआ है कि नहीं इशू हुआ है। दोस्तों, अगर आप भी वीज़ा के लिए अप्लाई कर रखा है और आपका वीज़ा मिल गया है तो आप ईजिली चेक कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल से, कि आपका वीज़ा ओरिजिनल है या फेक है, और उसका एक्सपायरी डेट भी मालूम कर सकते हैं कि ये वीज़ा कब इशू हुआ है, कब एक्सपायर हुआ है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्टिंग करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसा ही वीडियो मिलता रहे। दोस्तों, दुबई का वीज़ा चेक करना एकदम इजी है। आपके पास एक एंड्रॉयड मोबाइल होना चाहिए और पासपोर्ट नंबर होना चाहिए, तो आप दुबई का वीज़ा चेक कर सकते हैं। दुबई का वीज़ा चाहे वो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा हो या विजिट वीज़ा हो या रेसिडेंसी वीज़ा हो, सब कुछ आप चेक कर सकते हैं। वीज़ा का इशू डेट चेक कर सकते हैं, एक्सपायरी डेट चेक कर सकते हैं, सब कुछ चेक कर सकते हैं, वो भी ऑनलाइन अपने मोबाइल से। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। बताऊंगा दुबई का वीज़ा स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक होता है। आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है, तो क्रोम ब्राउज़र में जाके आपको टाइप करना है I C P I C P I C I C P smart services type करना है। लेकिन अगर आप आई सी पी टाइप करेंगे तो आपके पास ऐसा आ जाएगा, आई सी पी स्मार्ट सर्विसेज आ जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है, I C P smart service services पे क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद से दोस्तों थोड़ा सर्च ले रहा है। तो दोस्तों इसके बाद से आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा आ जाएगा, देख सकते हैं। इस पे लिखा है फाइल वैलिडिटी, इस तरह का इंटरफेस आएगा तो आप देख सकते हैं। उसके बाद से इस पे लिखा है सर्च बाय में फाइल नंबर है और पासपोर्ट नंबर है। तो दोस्तों फाइल नंबर ये होता है, जो वीज़ा नंबर होता है वो फाइल नंबर होता है। तो दोस्तों आप वीज़ा नंबर से भी चेक कर सकते हैं, पासपोर्ट से। तो दोस्तों हम आपको बताएंगे पासपोर्ट से। तो पासपोर्ट इंफॉर्मेशन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद से लिखा है सिलेक्ट दी टाइप, तो ये रेसिडेंसी होगा और ये वीज़ा होगा। दोस्तों अगर आप दुबई में हैं तो रेसिडेंसी से चेक कर सकते हैं। अगर आप इंडिया में अगर वीज़ा अप्लाई किए हैं तो आप वीज़ा पे क्लिक कीजिए। तो वीज़ा पे क्लिक करेंगे, उसके बाद से इसमें आपको डिटेल्स भरना है, पासपोर्ट नंबर। तो चलिए मैं अपना पासपोर्ट नंबर भरता हूँ। तो देख सकते हैं मैं अपना पासपोर्ट नंबर भर रहा हूँ। तो ये मेरा पासपोर्ट नंबर हो गया। उसके बाद से ये मेरा पासपोर्ट एक्सपायरी डेट मांग रहा है, तो पासपोर्ट एक्सपायरी डेट मैं अपना भरता हूँ। तो देख सकते हैं मैं अपना पासपोर्ट एक्सपायरी डेट भी डाल दिया हूँ। उसके बाद से इसमें लिख रहा है नेशनलिटी, तो नेशनलिटी मेजर लिख रहा है प्लीज़ सेलेक्ट सेलेक्ट कंट्री, इस पर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपना कंट्री का भी चेक कर सकते हैं, मेरा कौन सा कंट्री है। यहाँ से टाइप लिख भी सकते हैं। आपको यहाँ से नहीं करना तो डायरेक्ट यहाँ पर नेशनलिटी पे आइए और उस नेशनलिटी के नीचे आप नेशनलिटी के नीचे आप डालिए टू जीरो फाइव, ये इंडिया का कोड नंबर है। इसको डालने के बाद से ऑटोमेटिक आपका कंट्री सेलेक्ट कर लेगा। उसके बाद से I am not a robot पे क्लिक कीजिए।
Not a. उसके बाद से सर्च पे जाइए, सर्च पे क्लिक क्लिक करेंगे तो इसके बाद से देख सकते हैं कि आपका कुछ इस तरह का आगे आया, आपका पूरा डिटेल्स निकल चुका है। तो देखिए मेरा मेरा ये वीज़ा नंबर है, उसके बाद से मेरा एमिरेट्स यूनिफाइड नंबर दिखा रहा है। उसके बाद से फाइल इन्फॉर्मेशन, मतलब जो वीज़ा का इन्फॉर्मेशन है वो दिखा रहा है। इसमें दिखा रहा है फाइल स्टेटस में ये लिखा है कन्वर्ट टू रेसिडेंसी, मतलब ये मेरा वीज़ा दुबई में लग चुका है, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा। तो उसके बाद से फाइल इशुएंस डेट दिखा है, तो कि मेरा वीज़ा कब लिख रहा था, इशू हुआ था, वो दिखा रहा है। और ये लिखा है फाइल एक्सपायरी डेट, ये मेरा वीज़ा कब एक्सपायर हुआ था ये दिखा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपना वीज़ा या किसी का भी, आपका दोस्त हो गया, किसी का भी वीज़ा चेक कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से दुबई का वीज़ा चेक होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता। आप किसी का भी वीज़ा चेक कर सकते हैं दुबई का, चाहे वो विजिट वीज़ा हो या एम्प्लॉयमेंट वीज़ा हो या रेसिडेंसी वीज़ा हो, सब कुछ आप चेक कर सकते हैं कि वीज़ा आपका कब कैंसिल हुआ है। इस वेबसाइट से सब कुछ मालूम पड़ जाता है कि वीज़ा कब इशू हुआ है, एक्सपायरी कब हुआ है, कब वीज़ा लगा है, पासपोर्ट पे कब एक्सपायरी होगा, सब कुछ आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए।